हेलो बच्चों, आज हम लोग बात करेंगे thermodynamics के जीरोथ लॉ के बारे में। ये thermodynamics का आ, बहुत ही इम्पोर्टेंट लॉ है और ये बहुत साल पहले जो है डिस्कवर हुआ था। ये जीरोथ लॉ इसलिए है क्योंकि ये बेसिकली है हमारा फर्स्ट लॉ है, लेकिन ये जीरोथ लॉ ऐसे नाम दिया गया है क्योंकि फर्स्ट लॉ के बाद इसका जो इम्पोर्टेंस है वो सामने आया है। तो फर्स्ट लॉ का पहले का लॉ है ये, तो इसको नाम क्या दिया जाएगा, इसलिए इसको जीरोथ लॉ नाम दिया गया है। ठीक है, तो जीरोथ लॉ जो है वो बिल्कुल इजी है और ये thermodynamics का बेसिक लॉ है। तो वो लॉ क्या था, आ, देखो मान लेते हैं कि थ्री सिस्टम है, तो A B C three system या ऑब्जेक्ट या इंसान या कोई भी पार्टिकल मान लो, अगर आ, इन थ्री पार्टिकल में से ए बी सी ए और बी का टेम्परेचर सेम होता है और ए एंड सी का टेम्परेचर सेम होता है, तो बी एंड सी का टेम्परेचर सेम होगा। ठीक है, ये बहुत ही इजी एंड बेसिक लॉ है। फिर से रिपीट करता हूं, अगर ए एंड बी का टेम्परेचर सेम होता है एंड ए एंड सी का टेम्परेचर सेम होता है तो B and C equal temperature में होगा। जैसे कि इसका एक बेसिक एग्जांपल है, अगर हम लोग मान लेते हैं हम लोगों के बीच में थ्री दोस्त लोग हैं, तुम्हारा दोस्त है तीन लोग, तो अगर तुम और एक दोस्त का एज सेम हुआ, तुम और दूसरा दोस्त का भी एज सेम हुआ, तो वो दोनों दोस्त का एज भी सेम होगा। ठीक है, और इसका ऑल्टरनेटिव और भी एग्जांपल है। मान लेते हैं थ्री पेन है, एक पेन तुमने खरीदा पाँच रुपये में, दूसरा पेन भी तुमने खरीदा पाँच रुपये में, तो दोनों का प्राइस कितना हो गया पाँच रुपये, मतलब तीनों का प्राइस पाँच रुपये, मतलब तीनों का जो प्राइस है वो इक्वल हो जाएगा। ठीक है, तो वही आता है हम लोगों का thermodynamics में, ए एंड बी अगर इक्वल टेम्परेचर में है, ए एंड सी अगर इक्वल टेम्परेचर में, तो ए बी सी का टेम्परेचर जो है वो सेम हो जाएगा, मतलब बी एंड सी का टेम्परेचर भी सेम होगा। ठीक है, ये है हम लोगों का thermodynamics का जीरोथ लॉ। उसके बाद आता है हम लोगों का फर्स्ट लॉ, फिर आता है सेकंड लॉ, और इन तीन लॉ ही है हम लोगों का क्लास ट्वेल्व और Class 11 Physics का बेसिक्स लॉ, और इन तीनों लॉ के ऊपर ही हम लोगों का पूरा जो है कोर्स डिपेंडेंट है। तो बाकी दो के लॉ के बारे में हम लोग बात करेंगे नेक्स्ट वीडियो में। और इस जो जीरोथ लॉ है उसका एप्लीकेशन बहुत है, उसके हिसाब से हम लोगों को NEET या JEE मेंस में छोटा छोटा न्यूमेरिकल भी आ सकता है। तो अगर लॉ को अच्छी तरह से समझा हो तो वीडियो के नीचे ज़रूर कमेंट कर देना, और अगर thermodynamics का रिलेटेड थ्योरी आप लोगों को चाहिए तो भी कमेंट में बोल देना, तो मैं लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा उसका थ्योरी का जो है पूरा चैप्टर वाइज लिंक। और अगर कोई भी टॉपिक पर्टिकुलर टॉपिक नहीं समझ में आ रहा है उसका भी जिक्र कर देना कमेंट में, तो मैं वो डिस्कस कर दूंगा। ठीक है, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टाटा।